अगर आप पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन ज़रूर दबाएं ताकि आपको मिल सके लिटेस्ट टेक्डॉलिज वीडियो सबसे पहले नवश्काद दोस्तों कल मैंने आपके लिए कंपैर्जन किया था ओपो अफ 11 प्रो और वीव वी 15 प्रो का और बहुत जादा लोगों ने डिमांड किया कि सर आप इसके कैमरा कंपैर्जन किये तो मैंने इसके कैमरा को भी कंपैर किया और मैं बहुत शॉकिंग रिजर्ट्स वह बहुत ही आपको मतलब चकर में डाल देंगे तो मैं खुद इतना सप्राइज हूं इतने बड़े प्रामिस के बाद और इनके कैमरे ने मुझे हिला के रख दिया तो चलिए इनकी करते हैं बात मेरा नाव प्रुभात आप देख रहे है यूटक करते हैं दोनों फोन के कैम के अंदर की बात बात दोस्तों मैं आपको पहले से बता देता हूं मैंने जो कैम्मरे का कंपार्जन किया है यह मेरी जो खुद की मुबाइल शॉप है उसमें किया है और उसमें मैंने जान बूज रिख इसको एक्श्वल कंडिशनस के पाकि आपको दिखाई दे एक्श्यल में क्या कुछ समझ में आया मैं आपके साथ सब शेयर करने वाल हूँ सबसे खास बात तो यह है जो आपको ध्यान देने की है कि मैं दोनों को आजू-बाजू करके compare गया मतब दोनों में actually का comparison में difference समझ में रहा है वह उसके साथ क्योंकि देखें बहुत सारे यूट्यूब तो चली-चली से देख लेते क्या है यह तो दोस्तों जैसा कि आप देख पारें मेरे राइट हैंड में है वीव फिफ्टिन प्रो और लेफ्ट हैंड में है ओपो एफ 11 प्रो इनको कर लेते हैं अन्लॉक और मैं आपको बताता हूं यह दोनों की दोनों camera का मैंने comparison किया था तो मैं कोई specs की बात ने करूं मैं सीधे camera पर आ जाते हैं तो मैं जैसा कि मैंने बता है मैं अपने खुद की shop पर यह कर रहा हूं recording और मैंने एक लड़के से थोड़ा assistance मागए आप देख सकते हैं जब मैं इसको ध्यान से आपको दिखाता हूं तो आप देखे इसकी जो ओप चाप्चरिंग में थोड़ी दिखकर दिख रही होगी यह देखे मैं यहां पर रहना इस देखे है मैंने जो अभी चल रहा है उसका गया और मैंने इसको जूम कर यह जूम हो गया लेकिन ओपो जूम सपोर्ट नहीं करता आप इसको समझ जए यह नीचे लिख के आ रहा है यह बहुत बड़ी बात है मतलब ओपो ने 48 मेगापिक्सल नहीं होगा मतलब यह सबसे गंदी चीज़ है मैं बिलकुल इसको पसंद नहीं कर रहा हूं मतलब इसको आप जूम नहीं कर सकते और जूम नहीं करने का यह देखे जबकि वीवो इसली जूम हो जाएगा और इसमे जितने भी मोड्स हैं आप हर मोड का को इंजॉय कर पाएंगे इसमें जो असिस्टेंट ब्यूटी फीचर है जितने भी मोड्स आप यूज़ कर पाएंगे लेकिन ओपो के फोन में आपको बहुत लिमिटेड यूज़ है इसमें हर फीचर यूज़ पैनल रोमा वगरा सब क कुछ आपको मिल जाएगा लेकिन तीनी ओप्शन आपको ऑन स्क्रीन दिखाई देंगे जो बहुत ही बुरे हैं मतलब मेरे इसमें बड़ा लोगों को डिसपॉंड्मेंट होगा अगर मैं इनके सेल्फी कैमरे की बात करता हूं तो सेल्फी कैमरे में एक बहुत बड़ा डि इसमें आपको 32 Megapixel का फीचर दिख भी जाएगा आप देख सकते हैं एक ही इंसान के एक ही टाइम की दो अलग अलग पिक्चर नहीं हो सकती आप देख रहे हैं मैंने एक ही टाइम पे पिक्चर निकाला है और कितनी बहतरीन पिक्चर क्वालिटी है यह बात हो रहे है कि पैनरोमा वगरा का उप्चिन नहीं देख पाएंगे फ्रेंट कैमरा में जैसे आप बाकी ऑप्चिन पर जाएंगे अधर देन फोटो वीडियो या AI वाला फीचर जिसमें आप यह इमोजी वगरा देखते हैं तो इमोजी वगरा क्या ओप्चिन को अगर हटा दें तो बाक अपनी फोटो निकाल लीच अब मैं इसको इस फोटो को देखे आपके सामने जूम करता हूं यह देखे आप देख सकते हैं बहुत रिस्प पिक्चर बहुत प्यारी पिक्चर है जब कि इसमें देखिए नॉर्मल पिक्चर है मन्नल सेलफी के मामले में आपको अलगी साहर होगा कि कितना क्लियर है वीव का वी 15 प्रो और मैं यकीन से कह सकता हूं कि OPPO ने सिर्फ और सिर्फ लोगों को इस मामले में उल्लू ही बनाया है कुछ भी बहतरीन कैमरा नहीं है 16 Megapixel सी पॉप-प के नाम पे वो हम लोगों को उल्लू बना रहा है बिल्कुल भी बिल्कुल भी आप इसमें खुश नहीं रहने वाले है अगर आप ध्यान से देखें अब मैं इसी चीज को इसी पूरे फीचर को यह सामने एक बंदा ख़़ा है इसका निकाल रहा है कि हमारे एंप्लॉई है इसका वीडियो निकाल रहा हूँ अब आप बताइए एक ही इंसान की दो पिक्चर तो नहीं हो सकती और अगर आप बोलें कि आप इसको एड़ेस्ट करें तो मैंने कुछ एड़ेस्ट नहीं किया है मतलब मैंने कुछ भी नहीं किया इस फोन में जैसा नॉमल कैमरा में आम नॉट प्रो फोटोग्राफर तो मैं इतना ज्यादा फोटोग्राफरी नहीं जानता तो जो साधार नॉमल लोग निकालेंगे उसी तरह से मैंने भी फोटो क्लिक की है ठीक है अब मैं आपको यहीं सब फीचर लो लाइट कैमरा की दिखाऊंगा जैसे अंधेरे में कैसे काम करेगा लो लाइट में कैसे काम करेगा वो भी मैं आपको दिखा दूँगा आप देख सकते हैं बहुत ही डिसपॉइंट्मेंट है पिक्चर ग्वालिटिक मामने में आप देखा फ्रेंट फेसिंग कैमरा कितना शांदार है वीवो का ओपो इस इसे रियल डिसपॉइंट्में रियल डिसपॉइंट्मेंट और सबसे खास बात आप ध्यांसे देखिए बहुत ही लिमिटेड यूजिस रहेंगे आप देखे अगर आप सेलफी कैमरा ले रहे हैं तो आट लीस्ट फोटो तो अच्छी आने चाहिए तो अब मैं इसी चीज इसमे निकाल रहा हूँ, वीडियो आप देख सकते हैं, वीडियो तक इसमें बड़ा disappointment आप देख सकते हैं, एक ही समय पर मैंने वीडियो निकाला है, और आप देखे बहुत ही जादा में 48 मेगापिक्सल क्या है यह 48 मेगापिक्सल का मजाग बनाया और मैं स्ट्रिक्ली बोल रहा हूं आप लोग कभी भी यूट्यूबर्स के व्यूपर मज जाए कई यूट्यूबर्स ने इतना एड़ किया ओपो एफ 11 प्रो का अरे तबाही है यह है वो है आपके सामने तबाही है देख लिए ओपो ने बहुत डिसरपॉंट के 48 मेगापिक्सल के आधा भी नहीं लग रहा है 24 मेगापिक्सल भी नहीं दिख रहा है लिटरली मुझे लग रहा है कि 12-13 मेगापिक्सल से भी कम होगा पूरी बीडियो अब मैं आप देख सकते हैं ओल्थो मेरा काम नहीं यह लिए हिल रहा है क्योंबंदा नेया है जो इसको होल्ड करके रखा कामरे को लेगा आप सामने की बात है यह देखिए मैं पूरा आपको दिखा रहा हूं पूरे मोड इसस मैं चेक करहा हूं लो लाइटिंग camera's condition में कैसे भीयो करें अगेन आम सॉरी फॉर डेट moving camera मेरा camera मेरा थोड़ा अच्छी तरह पकड़ नी पा रहा हूं और यह देखिए मैं फोटो निकाली है एक ही टाइम पर एक ही जगह की और कितना लों को मेरी बात पसंदना भी आए अगर आपको अच्छा camera का फोन लेना और आप इन दोनों के भी चूज करने की सोच रहे हैं तो आख बंद करके आप वीवो की तरफ जाहिए कल मैंने ओपो का बेंट टेस्ट भी करने कोशिश की मुझे लगा कि ओपो थोड़ा सा मोटा है तो शायद यह बेंट सर्वाइब कर जाएगा बट जैसे मैंने उसको हलका सा मोड़ने कोशिश की उससे चिट बिट आवा जाने लिगे मैं समाज के तुरन तूट जाएगा मतलब अगर दोस्तों आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो आप में चैनल को लाइक करें सब्सक्राइब करें शेर करें बेल आइकन दबाने ना भूले ताकि आपको में सेके लेटेस्ट इंगलोच वीडियो सबसे पहले